Dear traders, welcome back to my channel Trading Made Easy. दोस्तों डिस्क्लेमर ठीक तरह से पढ़ लीजिए। दोस्तों आज का जो ट्रेडिंग सेशन रहा वो सुपरस्टार स्ट्रेटेजी की मदद से बहुत ही अच्छा गया दोस्तों, लेकिन इशू यस्टरडे का जो हमारा ट्रेड था वो दोस्तों पेंडिंग था, हम एनआरएमएल में लेके गए थे दोस्तों, तो उसका जो है वो प्रॉफिट बुकिंग सुबह हो गया था, 5000 का जो है वो प्रॉफिट बुकिंग हो गया और उसके बाद जो है वो मार्केट टोटली जो है साइडवेज गया दोस्तों। वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा, तो ये ओपन कर लेते हैं दोस्तों। तो आज का जो सिनारियो रहा Bank Nifty में, ये टाइप का सिनारियो रहा दोस्तों। तो एक बात ठीक से समझ लीजिए, ये नहीं कौन सी भी ऑप्शन बाइंग की आप स्ट्रेटेजी अगर मार्केट में बनाओगे दोस्तों, तो उसके लिए what is most important thing that is it there should be momentum in the market. तो मार्केट में जब तक मोमेंटम नहीं आएगा, कोई मूवमेंट नहीं होगा, तब तक प्रॉफिट बुकिंग नहीं होगा दोस्तों। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। ये बात मैं बहुत सारे जो सब्सक्राइबर है उनको बता, बताने के लिए ट्राई करता हूं दोस्तों, लेकिन जो है स्ट्रेटेजी को पूरा समझना चाहिए और उसके बाद जो है उसमें जो है वो आपको ट्रेड करना चाहिए। इसलिए मैंने कल एक ट्रेनिंग, ट्रेनिंग सेशन रखा है दोस्तों। उस ट्रेनिंग सेशन का लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सॉरी मैं WhatsApp group में डाल दूंगा अपने। तो कल का ट्रेनिंग सेशन जो है वो ज्वाइन कीजिए। वो उस ट्रेनिंग सेशन में हमने अभी एक नई स्ट्रेटेजी जो है that is totally थोड़ा सा डिफरेंट टेक्सचर है दोस्तों, लेकिन ये trade hunter continuous Bank Nifty एक स्ट्रेटेजी हमने लॉन्च की है। इसमें हमारा प्रीमियम जो है वो आप अगर गौर से देख पाएंगे तो सुपरस्टार स्ट्रेटेजी में चार सौ रुपये के ऊपर का प्रीमियम हम ले रहे थे। तो उसके पीछे का लॉजिक था हमको डेल्टा अच्छा चाहिए दोस्तों। तो डेल्टा का मतलब अभी जो ऑप्शन में ट्रेड कर रहे हैं उनको मालूम रहेगा कि जब ये Bank Nifty मूवमेंट होता है दोस्तों तो उसका कितना परसेंटेज में अपना ऑप्शन मूव होगा वो हमको डेल्टा बताता है। तो डेल्टा अच्छा हमको मिले इसलिए हमने 400 के ऊपर का स्ट्राइक प्राइस लिया दोस्तों। लेकिन एक नया कंसेप्ट जो हमारी टीम की तरफ से इंट्रोड्यूस किया गया कि स्ट्रेटेजी तो हमारी आउट ऑफ द बॉक्स है, मार्केट में बहुत अच्छी तरीके से काम कर रही है, कोई भी ऑप्शन बाइंग की स्ट्रेटेजी इतना प्रॉफिट निकाल के नहीं दे रही है दोस्तों। लेकिन एक ही स्ट्रेटेजी का एक ड्रॉबैक है कि मार्केट में अभी ये आज का ही जो मार्केट है दोस्तों, इसमें क्या किया, ओपन किया और मार्केट में मोमेंटम ही नहीं हुआ, तो अपने स्ट्रेटेजी में क्या होगा, ट्रेड बढ़ते जाएंगे दोस्तों। अभी ये क्या है, ट्रेड हंटर जो है 180 पे आ गया है, तो अपना इन्वेस्टमेंट जो है वो 40,000 का इन्वेस्टमेंट है और कैरी फॉरवर्ड पुट का जो है 180 क्वांटिटी जो है चालीस हजार रुपये का इन्वेस्टमेंट लेके हम मार्केट में होल्ड किए हैं। तो अभी इसमें क्या होगा सोचो, अभी जो ट्रेनिंग ट्रेडिंग सेशन पांच ट्रेडिंग सेशन रहते हैं दोस्तों, तो उसमें अभी आज मैंने ट्रेड लिया, आज मुझे मोमेंटम नहीं आया दोस्तों, लेकिन जब मोमेंटम आएगा, अभी मार्केट जो है वो ट्यूसडे को ओपन होगा और ट्यूसडे को ओपन होने के बाद जैसे ही उसमें मोमेंटम आएगा दोस्तों, तो ये जो क्वांटिटी है 180 का क्वांटिटी की वजह से उसको 50 पॉइंट का भी अगर मोमेंटम अच्छे से मिल गया तो ये कॉस्ट टू कॉस्ट आ जाएगा, और सौ, 100 पॉइंट का मिल गया तो इससे डबल प्रॉफिट हमको हो जाएगा दोस्तों। तो इसलिए हमने जो है कैपिटल कम नहीं पड़े, इसलिए प्रीमियम भी कम रखा है। तो ये स्ट्रेटेजी और एक इसमें खासियत है कि ये दो दो मिनट पे स्ट्रेटेजी का रिएक्टिवेशन होगा और we will be in the trade continuously in the market. और इस ट्रेड का जो एंड है दोस्तों, ये स्ट्रेटेजी जो है जब एक्सपायरी डे रहेगी, Bank Nifty की एक्सपायरी रहेगी, तो उसी दिन वो पोजीशन हम काटने वाले। मतलब मेरा पोजीशन चल रहा है तो मैं एक्सपायरी डे पे मेरा यूनिवर्सल एग्जिट हो गया टेकिंग टेक प्रॉफिट करके, तो टेक प्रॉफिट होने के बाद मैं उसको रिएक्टिवेट नहीं करने वाला, क्योंकि मेरे पास जो है वो समय कम बचेगा प्रॉफिट बुक करने के लिए। अभी मैं एनआरएमएल में लेके जा रहा हूँ दोस्तों, तो मुझे अभी इशू नहीं है। आज मेरा मोमेंटम नहीं आया ठीक है, लेकिन कल तो आने ही वाला है। और मेरे पास फंड भी 1 लाख का फंड है, उसमें से मैंने 40,000 इधर यूज कर रहा हूँ, तो 60,000 फिर भी बचता है मेरे पास। ट्यूसडे को अगर और थोड़ी इसका लॉट साइज अगर बढ़ भी गया तो भी मैक्सिमम ज़्यादा नहीं जाने वाला दोस्तों, 60,000 तक टू द मैक्स जाएगा, तब तक प्रॉफिट बुकिंग हो ही जाएगा, क्योंकि 3 दिन का जो है वो मोमेंटम उधर बचा रहेगा। तो ऑटोमेटिकली मार्केट ओपन होने के बाद 10 बजे तक वोलाटाइल होता ही है दोस्तों, उसमें अपना काम हो जाएगा। जैसे आज हुआ था दोस्तों, कल का हमने होल्ड किया था ट्रेड हंटर में, तो उसका बुकिंग जो है वो सुबह हो गया था। ये, ये जो बुकिंग है दोस्तों ट्रेड हंटर का, ये ये आज का ट्रेड में एग्जिट हुआ। देखिए 22 मार्च 9:39 पे यूनिवर्सल एग्जिट है, लेकिन इसके पिछले अगर ट्रेड देखेंगे ये 21 मार्च के ट्रेड है दोस्तों, ये 12 बजे, ये 11 बजे। तो इसको हमने क्या किया था, होल्ड किया था, पुट की क्वांटिटी थी, पुट का जो है वो मार्केट थोड़ा ऊपर ओपन हुआ तो इधर भी लॉस बुक किया दोस्तों। ऐसा नहीं कि नहीं बुक किया, लॉस बुक किया, लेकिन इमीडिएटली जैसे मोमेंटम कॉल साइड पे आया तो क्वांटिटी हमारी कितनी थी वो उस टाइम पे 10 लॉट थे दोस्तों। तो 10 लॉट की वजह से हमने कहा, अल्गो ने क्या किया है, 204 पे बाय किया और 290 पे वो सेल कर दिया और मार्केट जो है स्ट्रेटेजी प्रॉफिट में आ गई दोस्तों। तो out of the box idea सोचना पड़ेगा मार्केट को हराने के लिए दोस्तों। बहुत सारे ट्रेडर्स ट्राई कर रहे हैं कुछ ट्रिक, लेकिन वो अभी तक थोड़ा बाकी लोगों को मुश्किल लग रहा है। लेकिन ये जो स्ट्रेटेजी है, अभी तक जो मेरा एक्सपीरियंस है, ट्रेड हंटर बहुत अच्छा काम करेगी और जो कंजर्वेटिव ट्रेडर है वो सुपरस्टार यूज कर ही रहे हैं दोस्तों। इसमें भी होल्डिंग होगा, इसमें भी होल्डिंग होगा क्योंकि वो, लेकिन इसमें रिएक्टिवेशन नहीं है दोस्तों दो दो मिनट पे। मैं अभी इस स्ट्रेटेजी को लॉन्च करके क्या मेरा एम क्या है, मैं कंटिन्यूसली ट्रेड में रहना चाहूँगा और जो मार्केट की अपॉर्चुनिटीज मुझे मिल रही है, सोचो मैंने नाइन फिफ्टीन को मेरा ट्रेड चालू हो गया दोस्तों और मेरा नाइन फोर्टी फाइव तक मुझे पाँच हज़ार आ गया, तो उस उसके बाद मुझे खाली नहीं बैठना है, अल्गो को काम पे लगाना है, मुझे पैसा जो मेरे अकाउंट में पड़ा हुआ है उसको काम पे लगाना है। तो उसके लिए I will be in trade till expiry of the bank Nifty. तो ये सब जो है हम कल अपने जो ट्रेनिंग सेशन में डिस्कस करेंगे, आपके सजेशंस लेंगे दोस्तों। तो और इसको हमने एक पर्टिकुलर स्टॉप लॉस रखा है, अभी वो सब जो है मैं डिस्क्लोज करूंगा ट्रेनिंग सेशन में। तो अभी ये स्ट्रेटेजी जो है वो पूरी इम्प्रूव्ड वर्जन है, तो इसका जो है वो सब लाभ उठाए दोस्तों। और ट्रेड हंटर जो है मैं कल ट्रेनिंग सेशन में आपको हैंड ओवर कर दूंगा, तो मंडे से आप इसको यूज कर सकते हैं। तो कल का ट्रेनिंग सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और ये सब जो ट्रेनिंग सेशन है उनको अवेल करने के लिए आपको हमारे ग्रुप में आना पड़ेगा दोस्तों। ग्रुप का लिंक जो है WhatsApp का मैंने इधर दे के रखा है, ये लिंक को ज्वाइन करके आप जो है वो WhatsApp group में आ सकते हैं। अभी दो ही स्ट्रेटेजी मैंने रखी है दोस्तों, क्योंकि ज़्यादा स्ट्रेटेजी रख के कुछ कंफ्यूजन नहीं बढ़ेगा, इसलिए दो ही रखा है। अभी इसमें और एक ट्रेड हंटर ऐड कर देंगे और तीन स्ट्रेटेजी पे trading होगा दोस्तों। और एवरी मार्केट की जो मूव है, I want to capture that move, तो वो कैप्चर करने के लिए अभी सिनारियो देखिए दोस्तों। सोचो मेरा अल्गो जो है इधर एंटर हो गया, ये मोमेंटम हो जाने के बाद दो मिनट के बाद मेरा इधर एक्टिवेट हो गया और ये जो मोमेंट है वो प्रॉफिट बुकिंग नहीं कर पाया दोस्तों। तो ये ये टाइम जो है ये 12 बजे से मैं ट्रेड में लगा रहा, ओके। तो 18 तारीख को मेरा प्रॉफिट बुकिंग नहीं हुआ, ठीक है, 19 तारीख को भी नहीं हुआ, लेकिन 20 तारीख को ये जो बड़ा मूव आया है दोस्तों, ये बड़ा मूव का यूज करके हम प्रॉफिट बुकिंग करके मार्केट से आराम से निकल सकते। फिर सिर्फ हमको पेशेंस चाहिए दोस्तों। मार्केट में जो पेशेंस लेके बैठा है वो जीतेगा, हमेशा जीतेगा, और जो out of the box idea लेके आएगा वही जीतेगा दोस्तों, क्योंकि ओनली वन परसेंट लोग इधर जीत रहे हैं। ये यूपीएससी का एग्जाम भी है दोस्तों, उसमें भी लेस देन पॉइंट वन परसेंट का ही उसका रिजल्ट है दोस्तों। तो यही है इधर भी, जो स्मार्ट तरीके से ट्रेडिंग करेगा वो जीतेगा इस गेम को, और जो कंजर्वेटिव तरीके से इसको खेल रहा है दोस्तों, जैसे ये बड़ा कैंडल देख के बायर्स घुस गए, इनको निकाल ही देगा मार्केट। मार्केट के इधर से डायरेक्ट ऊपर जाने लगा तो सभी लोग प्रॉफिट करने लगेंगे, और सभी लोग प्रॉफिट करने लगेंगे तो मार्केट को क्या मिलेगा। ये सब जो रिटेलर थे, ये जो रिटेल टेलर ट्रेडर जो है वो घुस गए, ये बड़े बड़े दो तीन कैंडल लेके देख के उनका पैसा ले लिया मार्केट ने, इधर स्टॉप लॉस हिट कर दिया उसने। ये बात आप समझिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अभी कल का जो ट्रेनिंग सेशन है वो लॉन्च अभी कर रहा हूं मैं दोस्तों, वो ट्रेनिंग सेशन आप ज्वाइन कीजिए, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो चैनल के साथ जुड़े रहिए दोस्तों, क्योंकि एक रिटेल ट्रेडर को प्रॉफिटेबल ट्रेडर कैसे बनाया जाए इस इसके बारे में ये चैनल जो है हमेशा मेहनत करता आया है। और Profitable Strategies को भी आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए दोस्तों, ताकि वो भी प्रॉफिटेबल हो पाए दोस्तों। तो मार्केट में पेशेंस कैसे रखना है, क्या करना है, वो सब हम जो है ट्रेनिंग सेशन में कल डिस्कस करेंगे। तो ट्रेनिंग सेशन का लिंक मैं डाल दूंगा दोस्तों हमारे WhatsApp group में, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग WhatsApp group ज्वाइन कीजिए और डिस्कशन में शामिल हो जाइए दोस्तों। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। गुड बाय दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।